Hello friends, आज question number 17 आपकी बीच में लेकर आया हूँ, यह algebra के type C के example में से हमने उठाया है, type C example में हमारे इस type के question आएंगे, x plus 1 by x के value कोई constant k के बराबर दिया हुआ है, यहाँ k की value minus 6 के बराबर है, हमें निकालना क्या है, x square minus 1 by x square की value निकालनी है, तिस value को निकालने के लिए में य यह trick हमने पहले से लिक रखा है, इस trick को use करके, इस question को 2 से 3 line में हम solve करके तुरूंते निकाल सकते हैं, मतलब हमारा solution आसान हो गया है, solution हमारा 2 से 3 line में reduce हो गया है, आज़े देखते हैं कैसे solve होगा, तो here, इस minus 6 को हम k के बराबर मान लेंगे, k is equal to minus 6, इस k की value को हम यह trick की बाले formula हम put करेंगे, तो minus 6 under root minus 6, minus 6 square minus 4, यह हुआ, तो minus 6 under root 36 minus 4, इसको solve करेंगे, minus 6 under root 32 होगा, 32 को क्या ली सकते हैं, minus 6 into 16 into 2 ली सकते हैं, 16 को जब बाहर निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, minus 6 into 4 हो गया, under root 2 होगा, 4 का 6 multiply करेंगे, 24 minus 24 under root 2, यह हमारा answer होगा,